यूक्रेन में लगतार रूसी हमले जारी हैं जिसके बाद से बहां के हालात बद से बत्तर होते जा रही हैं इस वीच यूक्रेन में अब भी कई भारतिय फसे हैं जो सुरक्षत वापसी की कुहार लगा रही है एज़े में राहूल गांधी के बाद अब कॉंग्रिस की महासच्यो प्रियंका गांधी ने एक वीडियो ट्विटर पर शेयर किया है ये वीडियो लखनों की रहने वाली गरबा मिश्रा का है जो युकरेन में इस वक्त फसी हुई है वो बता रही है कि कोई उनकी मदद नहीं कर रहा उनोंने इंडियन एमबेसी से भी बात की लेकिन वहां भी कोई सुनवाई नहीं हुई चात्रा ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी और यूपी के मुख्य मंतरी योगी आधितनास से मदद की गोहार लगाई है वो मिलने वाली नहीं है हमने यह कुछ वीडियो बेखिए जब अभी जस्त अभी थोड़ी देता है हम MBC को को कर रहे हैं MBC हमें को हमारी को नहीं उटा रही है दन उसके बाद अंदर आने की कोशिस करते हैं क्या होता हमें कुछ भी नहीं पता यहाँ पे किसी को कुछ भी नहीं पता जो हमारे सा सिच्विशन लेकिन अभी कुछ टाइम के बाद हमने सोजा कि हम यहां से निकलते हैं और हम यहां से किसी तरे निकलते हैं बाई ट्रेन निकले या फिर हम बसे निकले कार से अभी जस मेरे एक दोस्त ने बताया है मुझे कि जो बच्चे यहां से निकले हैं कीव से बाई कैब और बाई बस उनको रश्यन पेपर ने रश्यन आर्मी ने पहले स्टक किया उन पर फाइरिंग करी और उनकी लडिक्यों क स्टह मत वीडियो लेकíst को निक्सले लड़की लड़कता डमिगए हो पता निकाहा लेकंग है यह किसी को कुष को अनसी पतारी कर देक्षन लड़कों की कि मेरा सब्दनिया जाडने थानए घरिक किसी को साथ पतार ने कीवादाई तो प्लीज अप खहाँ गे हम मुवी इस ये में प्लिजी जो भी है, प्ली से आवं हम आजाताथा था है, आज में बचा लिया जा जाएगाँ. ये नहीं हमें भी आजा हो जाएगा Сп wissen कि कुषिए उब से हमें कि वह में प्ली उपचा है। गर्ण प्लीज जहां पर भारत प्लीज आप मरे याफ करो प्लीज जो भी सुन रहा है जो भी देख रहा है इस वीडियो को शेयर करो अब ठर जगे पेचो इससे पहले कॉंग्रिस के रेता राहूं गांधी ने अपने टुटर हैंडल से यूक्रेण में भारतिय छात्रों का एक वीडियो शेयर किया था जिसमें चात्रों के साथ हिंसा हो रही है उन्हें पीटा जा रहा है वीडियो शेर करते हुए राहुल गांधी ने वीडियो के साथ कैप्शन में लिखा इस तरहे कि हिंसा जेल रहे भारतिय चात्रों और ये वीडियो देखने वाले उनके परिवार के प्रती मेरी संवेदना किसी भी अभिभावक को ऐसी स्थती से ना गुजरना पड़े भारत सरकार को युक्रेन में भसे हुए लोगों और उनके परिवार के साथ ततकाल निकासी यूजना शेयर करनी चाहिए राहुल ने कहा कि हम किसी भी हालत में अपनों का साथ नहीं छोड़ सकते फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार